तो चाइना में मेरा बिजनेस बहुत ही अच्छा चल रहा था लेकिन अचानक मेरी जिन्दगी में ऐसा मोड आया कि मुझे इंडिया शिफ्ट होना पड़ा दोस्तों यह वही शन था जैसे मेरे दादा ने बाटिशन के टाइम इंडिया शिफ्ट हुए होगे हमारे पावर बेंक की डिमांड धीरे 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 कम होने लग गए हमारा सारा बिजनेस तबहा हो गया जितना माल पड़ा था वो खराब हो गया और जितनी भी हमारी डिमांड थी एक दिन में जीरो हो गया मेरे दादा जी पाकिस्तान से माइग्रेट करके इंडिया आये थे जी हाँ, पाकिस्तान से और आपको तो पता ही है, जब कोई पलाइन करके जब यहाँ आता है तो उसके पास ना रोटी होती है, ना कपड़ा होता है, ना कोई साहरा होता है, ना रिस्थोर्स होता है अंदर अपनी पहली सांस ली हो संभालने से पहले ही उनके उपर घर संभालने की जिम्मेवारी आ गई वह मातर पांच साल के थे जब उन्होंने अपना बिजनस करियर स्टार्ट किया वह भी सबजी बेच कर और उन्हीं की बदौलत मैं आज यहां खड़ा हूं नीरच छोपर यह वो मॉबाइल हैं जो आपके घर की ड्रॉर में पढ़े होते हैं लेकिन आपके किसी काम के नहीं है लेकिन मेरे लिए वो बिजनस है आईए मैं आपको बताता हूं कि हमने इस धंदे को कैसे बनाया कैसे बढ़ा किया और आज हम कहा हैं और हम कहां तक पहुँचेंगे त तो वोक्स को हम बोलते हैं सस्ते मॉबाइल का अड़ा सस्ते मॉबाइल का अड़े का मतलब यह है कि हम आपके घर में जो मॉबाइल कबार में पड़े हुए हैं जो खराब मॉबाइल हैं जो आप यूज नहीं करते हैं उन मॉबाइलों को हम खरीदते हैं उसे खरीद के हम करते हैं रिपेयर करके नया जैसा बनाते हैं और आप लोगों को वापिस बेचते हैं तो यह सो करोड पे सुनकर आप बहुत मोटिवेट हुए होगे लेकिन इस सो करोड के पीछे बहुत सारी ब्रेंस्टॉमिंग रॉलर कोस्टर राइड है मेरी मेरी जिंदिगी का पूरा ए मेरे फादर साब ने मुझे वहां बेजा कि वहां जाकर अपना कुछ बिजनस स्टार्ट करने के लिए उपरचिन्डीज धूनो और उनके साथ काम करें तो यह जर्नी मेरी दो साल की थी जब वहां पर चली उस जर्नी के अंदर मैंने वहां के एको सिस्टम के बारे में समझ दो साल के बाद फिर मैंने अपना बिजनस स्टार्ट किया चाइना से जो मोबाइल फॉन एक्सेसरीस का था उस मोबाइल फॉन एक्सेसरीस के अंदर मैं वहां से इंडिया के लोगों को माल बेजता था और देखते ही देखते मेरा बिजनस बहुत अच्छा होने लगा क्यो समझा कि वहां की problems के आए हिंदियन को क्या माल चाहिए उन लोगों को आपस में compile करते वे मैं आगे बढ़ा उनकी problems को solve करते वे उनके धंदे की requirement को समझते वे मैंने उनको माल दिया सही रेटों में माल दिया और मेरा business grow करने लगा तो चाइना में मेरा business बहुत ही अच्छा चल वही शन था जैसे मेरे दादा ने मेरे partition के time इंडिया shift हुए होंगे लेकिन हाँ मेरे पास मेरी family थी support था पैसा था लेकिन एक चीज़ नहीं थी वो इंडिया का ecosystem की understanding वो मुझे संभलने में समझने में और अपने परिवार को उस दुख से उभारने में मुझे डेट दो साल लग गए तो उस डेट दो साल के बाद मैंने इंडिया में mobile phone accessories से जुड़ी हुई item power bank की assembling factory स्टार्ट करी और उसे बनाने में हमार को देखते ही देखते अच्छे orders मि देखते ही देखते business अच्छा हुआ लेकिन उसके साथ साथ challenges भी आते गए smartphone की battery जो कभी छोटी हुआ करती थी वो बड़ी होने लग गए तो हमारे उन challenges में हमने क्या face किया कि हमारे power bank की demand धीरे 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 कम होने लग गए और फिर आता है सबसे बड़ा challenge corona उस corona के अ चारा business तबहा हो गया जितना माल पड़ा था वो खराब हो गया और जितनी भी हमारी demand थी एक दिन में zero हो गई बस यही वो शन था तो यह वो moment था उस moment पे मैंने realize किया lockdown के बाद हम सभी के घर के अंदर कुछ ना कुछ electronics के अंदर problem आई थी किसी का mobile खराब हुआ किसी का charger खराब हुआ किसी का oven खराब हुआ किसी की जिन्दगी के और challenges आए लेकिन हमने electronics के इस challenge को solve करने के लिए zo box को चुना जो box एक वो business है वो business model है जो पुराने mobile को सही करके नई जैसा बना कर नए value से तकरीबन 60% सस्ता बेचता है क्योंकि सबके घर के अंदर कुछ ना कुछ खराब था और मेरे business का experience totally mobile phone accessories से था और mobile phone accessories का जब हमने power bank बनाए तो मैंने ये देखा कि demand घट सकती है लेकिन mobile phone एक ऐसी item है जिसके demand कभी नहीं घटेगी और लोग नया mobile खरीदने में विश्वास रखते हैं लेकिन पुराने mobile कुछ नहीं कर सकते हैं तो यही हमारे लिए एक मौका था कि आप लोगों के पुराने mobile को हम खरीदें और उसे नया बनाकर आप जैसे भाईयों को आदेदामों पर देदें यही वो मौमेंट था मेरी लाइफ का जहां पे मुझे जोबोक्स को शुरुआत किया और अपने पीछी वाली जिन्दी को पीछे छोड़ा तो यह मेरे लिए एक तरीके से अच्छा भी था और एक तरीके से बहुत अच्छा भी था तो हमने जोबोक्स की शुरुआत 2021 में करी पहले 5 एक्सपीरिंस स्टोर्स खोल का डेट साल के अंदर यह स्टोर 5 से 15 स्टोर हो गए लेकिन इस 5 स्टोर से 15 स्टोर्स बनाने के लिए हमें दिन रात मेहनत करने पड़ी खुन पसीना बहना पड़ा और पैसे का भी लॉस हुआ हम उस चालेंजिस को नहीं समझ पाए जो एक कस्टमर की डिमांड थी हमारे पास इन्वेंटरी रोटेशन के चालेंजिस आए हमारे पास एंड कंज्यूमर को एज्यूकेट करने के चालेंजिस आए लेकिन इन चालेंजिस को समझते समझते मुझे डेड़ साल लग गया और हमने अच्छा खासा लॉस किया और आपको जानके हैरानी होगी कि ये लॉस करोडों में था लेकिन इस लॉस के बाद भी मैंने हार नहीं मानी हमने यही सोचा कि हम अपने बिजनस मॉडल के अंदर क्या चेंजिस करें जिसके कारण हम गेम में भी बने रहें और आगे भी बढ़ें तो यही वो शन था जब हमने उसको रिवैंप किया जोबोक्स 2.0 स्टार्ट किया और हमने सारे स्टोर्स बंद करते हुए अपनी आपको अपनी कंपने को एपलीकेशन की तरफ मुव किया यह 5 स्टोर देट साल की जरनी के अंदर 15 स्टोर में बदल गए इस देट साल की जरनी के अंदर जो मेरा सपना था मुझे लगा कि मैं कहीं पिछड़ रहा हूँ तो हमने अपने business model को restructure करते हुए जादा ध्यान देते हुए हमने एक चीज का call लिया कि हमें अगर आगे बढ़ना है तो हमें कुछ अलग करना है वो अलग क्या था? वो अलग था हर आदमी के शहर तक गाउं तक हमें पहुचना था जिनको हम product के बारे में बता पाएं, उनको product मोहिया करा पाएं तो यहां पे हमारी शुरुआत होती है हमारी technology मेरी technology team जो थी उसकी entry होती है और हमने एक application को war level पे build करना start किया उस application का नाम है zobiz zobiz वो application है जिसके उपर हम जितने भी retailers भाई लोग हैं दुकानदार लोग हैं उन लोगों को घर बैठे हुए mobile दे देते हैं उस zobiz के माध्यम से हम देखते ही देखते अपना business इतना grow कर गए कि आज हम एक लाग से उपर mobile बेच चुके हैं यह एक लाग मोबाईल कैसे बिके बताओं एक लाग मोबाईल बेचने के बीचे सबसे पहला कारण हमारे सभी लोगों की satisfaction वो क्या है हम mobile पर 12 महिने की warranty देते हैं दूसरी बात हम अपने सभी retailer भाईयों को चितने भी दुकानदार हैं उनको उनकी दुकान के उपर free में delivery करते हैं तीसरी सबसे बड़ी बात हम mobile को 12 महिने की warranty के साथ देते हैं जिससे जो end का consumer है उसे कोई भी problem ना हो हम चाहते हैं कि हर वो आदमी जो mobile खरीद रहा है उसे satisfaction मिलनी चाहिए और देखते ही देखते zero से 50 50 से 100 100 से 500 500 से 1000 1000 से 2000 3000 तीन हजार retailers की community जो बोक्स के साथ आज अच्छे से satisfaction काम कर रही है तो सबसे बड़ा मील का पत्थर सबसे बड़ा milestone क्या है जो बोक्स के scale होने में वो है technology अगर आपके पास technology है आपके पास वो शमता है जिससे आप हर अपने consumer तक आप पहुँच पाएं तो आप हमेशा winner होगे इसलिए मेरा मानना यह है कि technology बहुत जरूरी है आपके पास right product right moment पे right placement करना जरूरी है मैं यह चाहता हूं कि हमारे जितने भी लोग हैं जितने भी young entrepreneurs हैं जो यह सब देख रहे हैं उन लोगों को यह पता होना चाहिए कि हमारे को सबसे पहले requirement क्या है हमारी problem statement क्या है अगर हमारे पास वो problem statement है अगर हमारे पास उसका solution है और वो solution के अंदर हम technology को डाल देते हैं तो दोस्तों scale, ultra scale है आज मैं एक जित लेकर यहां खड़ा हूं मेरा एक सपना है कि मैं हमारी company को एक लाख लोगों की company बनाना चाहता हूं और इस एक लाख लोगों की company के लिए हिंदुस्तान के अंदर जितनी भी तहसील है वहां पर मैं अपने जोबोक्स का एक आदमी deploy करना चाहता हूं जिससे वो existing mobile phones के धंदे में जितने लोग हैं और जो नए नए लोग हैं जो नए गाउं में लोग हैं जो काम करना चाहते हैं उन लोगों को एक अफसर देना चाहता हूं कि हमारे साथ जुड़के वो पैसा कमा है मोदी जी के हमारे परधान मंतरी के सपने digital सपने को साकार करें और जोबोक्स उसमें एक एक role play करना चाहता है एक vital player बनना चाहता है दोस्तों जितने भी लोग इस कहानी को देख रहे हैं या जितने लोगों तक ये मेरी आवाज पहुँच रही है कहानी पहुँच रही है मेरा उन सभी young entrepreneurs के लिए एक बहुत अच्छा सा प्यारा सा message है कि कभी भी अपने business model के साथ obsessed नहीं होना है अपने business model से ज़्यादा प्यार नहीं करना है क्योंकि हर business model के अंदर हमेशा और हमेशा जरूरत होती है change करने की तो सिर्फ अपना goal change करना है अपना vision change नहीं करना है ये बहुत जरूरी है किसी भी धंदे को किसी भी बिजनेस को मुकाम तक पहुचाने के लिए सपने बड़े देखें लेकिन उन सपनों को जीने के लिए रास्ते परिस्थितियों के हिसाब से बनाएं I am very thankful to Josh Talks जिन्नोंने मुझे ये मौका दिया ये अफसर दिया अपने experiences शेर करने का and I am very very grateful they have built a great platform जहां पर हम लोग एक दूसरे को inspire करते हैं motivate करते हैं अपने challenges बताते हैं अपने success बताते हैं जिसके कारण हम एक दूसरे को मुका देते हैं सोचने की शमता देते हैं कि हम कैसे आगे बढ़ें जो जो challenges face की हैं उनसे कैसे overcome करना है तो ये platform एक super platform है I am really grateful to JoshTalks that they have built a great effort Thank you so much